हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट और सभी के लिए बहुत ज़रूरी एक टॉपिक है जिस पे हम बात करेंगे। बुढ़ापा रोकने का क्या वैज्ञानिक तरीका है, AGING को हम कैसे स्लो डाउन कर सकते हैं, स्लो कर सकते हैं AGING प्रोसेस को, और कैसे हम अपनी लाइफ को प्रोलॉन्ग कर सकते हैं, कैसे हम अच्छे से हेल्दी रह सकते हैं और कैसे हम अपनी लाइफ को सस्टेन करें, ये बात है। बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि हेल्दी फिट रहने का और लाइफ को सस्टेन करने का, बढ़ाने का कोई तरीका हो सकता है, तो बिल्कुल ऐसा कुछ है और एक वैज्ञानिक तरीका हम आपको बताएंगे। यदि अभी तक भी चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, प्लस आप जो भी आपका अच्छा या बुरा कमेंट्स है वो कमेंट्स करिए। ये सब हमारे लिए motivation है, ये एक पॉजिटिव वाइटल एनर्जी है जो हमें अच्छा काम करने की प्रेरणा देता है। तो आज हम बात करेंगे कि जो लोगों में AGING की प्रक्रिया है या जो बीमार होने के पीछे एक वैज्ञानिक कारण है, जो बुढ़ापा जल्दी आने के पीछे वैज्ञानिक कारण है, वो आखिर क्या है और हम उसे कैसे फिक्स कर सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले एक रिसर्च आपके साथ शेयर करूंगा, जो कि यूएस के अंदर एक रिसर्च हुई, तो उसमें ये पाया गया कि जो लोग प्रॉपर ऑक्सीजन का लेवल अपनी बॉडी में ठीक रखते हैं, वाटर की डेफिशिएंसी नहीं होने देते, विटामिन बी ट्वेल्व और डी की डेफिशिएंसी नहीं है जिनमें, जो रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, अच्छी नींद लेते हैं और स्ट्रेस को मैनेज रखते हैं, वो लोग नॉर्मल लोगों की तुलना में 10 साल ज़्यादा जीते हैं और उन्हें दूसरे लोगों की तुलना में बीमारियां 50% कम होती हैं। तो ये एक रिसर्च का एक कंक्लूज़न है और एक रिज़ल्ट है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो कि साइंटिस्टों के एक ग्रुप ने स्टडी की दो ग्रुप्स पे, और उसका एक कंक्लूज़न है एक रिसर्च का। तो सबसे पहली बात यह है कि बुढ़ापा जल्दी आने और बीमार होने के पीछे जो बेसिक साइंटिफिक कंक्लूज़न है वो ये है कि यदि आपको लगातार ऑक्सीजन की कमी शरीर में बनी रहे तो आपको सबसे पहले दिमागी संबंधित बीमारियां होंगी, फिर दिल से संबंधित बीमारियां आपको आ सकती हैं, क्योंकि हमारे जो टिश्यू हैं, जो हमारे सेल्स हैं, जो हमारी बॉडी में पूरा हैं, पूरी बॉडी में टिश्यू और सेल्स से ही हमारी बॉडी बनी है, उसके लिए जो सबसे पहली आवश्यकता है वो ऑक्सीजन है, और जो दूसरी आवश्यकता है वो वाटर है, और जो तीसरी आवश्यकता है वो vitamin D and B twelve है, और जो चौथी आवश्यकता है वो प्रॉपर नींद है, और जो पांचवी आवश्यकता है वो मिनिमाइज स्ट्रेस है। यदि ये पांचों चीज़ आप ठीक कर लें अपनी बॉडी में, एक्यूरेट कर लें, इसकी डेफिशिएंसी को रोक लें, तो आपको बहुत बड़े फ़ायदे होंगे और आप अपने जीवन को 10 साल बढ़ा सकते हैं।
अब इसको हम कैसे सस्टेन करें, कैसे इन चीज़ों को फिक्स करें, क्या करें कि ये डेफिशिएंसी ना हो। यस, इसका भी एक नॉर्मल नेचुरल साइंटिफिक सॉल्यूशन है। आप आठ घंटे की नींद लें, 40 मिनट डेली कोई ना कोई व्यायाम करें, मेडिटेशन करें, ब्रीथिंग एक्सरसाइज करें, डायफ्राम ब्रीथिंग करें। ऑक्सीजन लेने का सबसे अच्छा तरीका है कि जब हम एरोबिक्स करते हैं, वॉकिंग करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, तब हमें अच्छे अच्छा प्लेंटी ऑफ ऑक्सीजन मिलता है और हम अच्छे से क्लीनिंग भी करते हैं, क्योंकि उस दौरान हम कार्बन डाइऑक्साइड भी अच्छे से निकालते हैं। इसका नेचुरल तरीका ये है कि आप अर्ली मॉर्निंग खुले हवा में, पेड़ जहाँ पे हैं, जहाँ पे जंगल है, पेड़ों के बीच में जाएं और उधर एक्सरसाइज करें। इससे आपको अच्छी ऑक्सीजन मिलेगी और अच्छे से आपकी बॉडी में क्लीनिंग होगी। प्लस वाटर, मेक श्योर करें कि वाटर की डेफिशिएंसी कभी भी किसी कंडीशन में आपको ना हो, क्यों body is made up of water, यानी सेवेंटी परसेंट हमारी बॉडी के अंदर पानी ही है। तो सेवेंटी परसेंट को आप ठीक कर लीजिए और जो तीस परसेंट है उसमें और सब कुछ है, सेवेंटी परसेंट वाटर ही हमारी बॉडी के अंदर है। तो एटलीस्ट गर्मियों में आप फोर लीटर और सर्दियों में आप टू लीटर्स पानी ज़रूर पिएं। आप एक हैबिट डेवलप करें कि हर घंटे पे या हर दो घंटे के बाद at least you take some water, that will help your body. ये आपको बॉडी को ऑक्सीडाइज करने में भी मदद करेगा और रेगुलेट करने में भी मदद करेगा और इससे आपको स्ट्रेस, थकान भी कम होगी, आपके टिश्यू और आपके जो सेल्स हैं वो जल्दी थकेंगे भी नहीं, क्योंकि ऑक्सीजन और वाटर यदि आपके शरीर को प्रॉपरली मिल रहा है टाइम से, तो फिर आपके टिश्यू और आपके जो सेल्स हैं वो कम थकेंगे, वो कम डेड होंगे और आपका जो एजिंग प्रोसेस है वो स्लो डाउन हो जाएगा। प्लस स्ट्रेस मैनेजमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये भी आपको सस्टेन करना होगा। स्ट्रेस को रेगुलरली मैनेज करना होगा। अपने स्ट्रेस को रिलीज करने के लिए, नॉर्मलाइज करने के लिए डेली बेसिस कुछ पॉजिटिव एंगेजमेंट आपको करने होंगे। लाइक आप म्यूजिक सुन सकते हैं, नई बुक्स पढ़ सकते हैं, कुछ नया कर सकते हैं लाइफ में जो कि आपको थोड़ा सा एंटरटेन करेगा। Thank you very much and take care yourself.